Hello guys, welcome back to channel itechworld AKTU। आज के हम वीडियो में AKTU B.Tech 3rd year का न्यू सब्जेक्ट स्टार्ट करने वाले हैं। Fifth Sem का सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट का नाम है Web Technology, AKTU university का सब्जेक्ट है। एंड इस वीडियो में हम जीरो लेक्चर है हमारा, लेक्चर नंबर इसका जीरो बोलेंगे हम इसमें, बिकॉज इसमें हम कुछ पढ़ाएंगे नहीं, बस आपको बेसिक जो इंट्रोडक्शन रहेगा सब्जेक्ट का उससे इंट्रोड्यूस करवाएंगे। सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट का एकदम सेंट्रल आइडिया क्या है, एंड इसका जो सब्जेक्ट कोड रहता है Fifth Sem है वो है BCS502। इसको C S, I T, I O T and जितने भी एलाइड ब्रांचेज हैं उनमें से कुछ ब्रांचेज को पढ़ती हैं, एंड कुछ के लिए ओपन इलेक्टिव भी रहता है, फिर डिपार्टमेंट इलेक्टिव भी है, तो उसका कोड अलग हो सकता है, बट ओवरऑल इसका जो कोड है वो BCS502 ही है, ठीक है। एंड एक बार आप Syllabus देख लेना, Syllabus इसका ऑलमोस्ट सेम है सबके लिए, ठीक है। तो B.Tech 3rd year का सब्जेक्ट है एंड इसका कोड मैंने आपको बता ही दिया, BCS502 है। सब्जेक्ट नेम भी आपको पता है Web Technology, एंड इसको शॉर्ट में कई बार कुछ कॉलेजेस में WT बोलते हैं, ठीक है। इससे पहले भी WT सब्जेक्ट चलता था, बट जो उसका Syllabus था वो के ब्रा मतलब के कोड का था, जो शुरू हो रहा था BCS की जगह KCS से शुरू हो रहा था। वो 100 मार्क्स का एग्जाम आता था, बट ये 70 मार्क्स का आएगा इस बार। एंड इस बार Syllabus है वो थोरोली चेंज हुआ है, ठीक है, पूरा नहीं हुआ बट कुछ टॉपिक्स हैं वो न्यू ऐड हुए हैं। यानी जो पहला जो Syllabus चलता था वो पहले की ट्रेंड्स के हिसाब से था, बट अब जो अपडेट हुआ है वो न्यू ट्रेंड्स के हिसाब से Syllabus अपडेट हुआ है। कुछ टॉपिक हटाए गए हैं, कुछ टॉपिक ऐड करे गए हैं। तो अगर आपको इस सब्जेक्ट की कोई पुरानी वीडियो दिखती है, फॉर एग्जांपल के कोड की, तो एक बार आप Syllabus चेक करना, उसको उससे मत पढ़ना, जो ये न्यू कोड है उसी से आप पढ़ना, ठीक है। ये जो Syllabus है, आगे हम Syllabus की बात करेंगे, ये बिल्कुल लेटेस्ट Syllabus है अकॉर्डिंग टू द AKTU, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं, हम इसमें पढ़ने क्या वाले हैं पहले मैं बताता हूँ आपको। वो बेसिक बेसिक चीजें आपको सब बताऊंगी कि 70 नंबर का पेपर आएगा एंड 5 यूनिट होंगी, 30 नंबर का प्रैक्टिकल होगा। तो इसमें कोई ऐसा टिपिकल बात नहीं है, बट हम मेन बात जो करेंगे वो करेंगे। तो हम इसमें पढ़ने क्या वाले हैं, बेसिकली हम इसमें पढ़ेंगे सबसे पहले अब वेब डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं, यानी वेब डेवलपमेंट क्या होता है। आप में से कुछ बच्चों को आता भी होगा वेब डेवलपमेंट, उनके कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, उनकी वेब की हिस्ट्री क्या थी एंड उसके टूल्स एंड प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं, इवन HTML और XML, XML यानी एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज, इनको हम अप्लाई करके देखेंगे, ठीक है। सेकंड हम पढ़ेंगे CSS, कास्केडिंग स्टाइल शीट, इसको हम पढ़ेंगे बेसिक टू एडवांस। देन हम पढ़ेंगे जावास्क्रिप्ट एंड एजेक्स। एजेक्स क्या होता है, असिंक्रोनस जावास्क्रिप्ट एंड XML होता है। ये टॉपिक पहले भी था, अब भी है, ये हम देखेंगे, ठीक है।
पहले एडवांस सीएसएस नहीं थी, अब एडवांस सीएसएस ऐड हुई है, ठीक। उसके बाद हम ये देखेंगे ईजेबी क्या होता है। EJB in the sense enterprise Java beans, काफी इजी टॉपिक है, इसको हम देखेंगे। एंड कुछ टॉपिक नए ऐड हुए हैं, for example Node JS and RESTful APIs, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। किसमें पढ़ चुके हैं? ऊप्स विद जावा के कॉन्सेप्ट में पढ़ चुके हैं। एंड डेटाबेसेस के कुछ ऑपरेशन होते हैं, क्रड ऑपरेशन जिनको बोलते हैं हम, ठीक, क्रिएट, ठीक, अपडेट, डिलीट, ये कुछ ऑपरेशंस होते हैं, इनको हम देखेंगे। फिर बाद में लास्ट यूनिट में हम पढ़ेंगे servlets and JSP, Java server pages. पहले टॉम कैट सर्वर ये सब होते थे, बट अभी एज ऑफ नाउ ये सारी चीजें नहीं है। तो मतलब हमारा ये जो सब्जेक्ट है पूरा रिवॉल्व करेगा world wide web, W W यानी इंटरनेट के अकॉर्डिंग रिवॉल्व करेगा अराउंड, ठीक है। इसी के बारे में हम कोडिंग का भी पार्ट पढ़ेंगे, थ्योरी का भी पार्ट पढ़ेंगे। तो काफी interesting as well as core subject, यानी C S I T and I O T, ये जो सब्जेक्ट है साइबर सिक्योरिटी, इनका कोर सब्जेक्ट है, one of the core subject है। ए I am L वाले बच्चे शायद इसको मेन सब्जेक्ट के तौर पर ना पढ़ रहे हो, ठीक, but C S and C S I T, I O T, cyber security, इन सबका कोर सब्जेक्ट है ये, ठीक। तो हम स्टार्ट करते हैं अब अपने इंट्रोडक्शन से। तो इंट्रोडक्शन में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, अभी तक हमने देख लिया है, बेसिक बेसिक ओवरऑल देख लिया। अब हम इंट्रोडक्शन में मतलब पूरा Syllabus को इंट्रोडक्शन करवाएंगे। तो एक बात याद रखना है, क्या है ये न्यू Syllabus है, ओल्ड Syllabus नहीं है। तो आपको न्यू पढ़ना है, ओल्ड वाला कहीं भी मिले बिल्कुल मत पढ़ना, क्योंकि उसमें सब्जेक्ट जो टॉपिक्स हैं वो चेंज हैं, ठीक है। तो मैंने जो आपको बताया पहले टॉपिक्स बताए क्या क्या पढ़ने, उन्हीं को मैं आप यूनिट वाइज टॉपिक बताया था। पहले यूनिट में हम पढ़ रहे होंगे वेब डेवलपमेंट का introduction, H T M L and X M L, extensible markup language, DOM, S A X and कुछ इंटरनेट और उसकी हिस्ट्री, उसके टूल्स, उसके प्रोटोकॉल्स, ठीक है। सेकंड में हम पढ़ रहे होंगे C S S, cascading style sheets, basics and advance C S S. उसके बाद हम स्क्रिप्टिंग के कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे थर्ड यूनिट में, यानी Ajax, asynchronous Java script and XML. उसके बाद हम नेटवर्किंग यानी TCP IP uniform resource locator, socket वगैरह ये सब पढ़ेंगे, ठीक है। फोर्थ में हम पढ़ रहे होंगे एंटरप्राइज जावा बीन्स, ईजेबी जिसको बोलते हैं, नोड जेएस का कुछ पार्ट होगा एंड उसके बाद नोड जेएस विद मोंगोडीबी, इसको हम पढ़ेंगे। लास्ट में जो हमारी यूनिट रहने वाली है वो सर्वलेट। सर्वलेट क्या होता है, उसकी लाइफ साइकिल क्या होती है, एंड इवन जेएसपी का कुछ पार्ट है, जावा सर्वर पेजेस, इसका कुछ पार्ट है, वो कवर करेंगे, ठीक है। तो मतलब एज सच हार्ड नहीं है, बट इजी भी Syllabus नहीं है इसका, मॉडरेट Syllabus में बोलूंगा। अगर किसी को पहले से Web Technology, वेब डिजाइनिंग, इन सब की नॉलेज है तो उसको इजी लगेगा, बट स्टिल किसी को नॉलेज नहीं है तो उसको एक मॉडरेट सब्जेक्ट लगेगा। बट मैं बता दूं इसकी लेक्चर वाइज वीडियोस आएंगी, एट द लास्ट में एग्जाम से पहले oneshot भी आएगा, तो आप जिससे पढ़ना चाहें एट द लास्ट अगर oneshot आपको प्रेफरेबल लगता है आप उससे पढ़ें, अदरवाइज आप इसके लेक्चर वीडियोस रेगुलर बेसिस पे आएंगे, ठीक है।
आप देख सकते हैं नोट नोट्स जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट है यूनिट नंबर वन के। देखो आप, आप बहुत इजी वे में हमने डायग्राम्स को यूज करके, अलग-अलग थ्योरीज को यूज करके, फुल फॉर्म्स को यूज करके काफी इजी नोट्स बनाए। तो इसको हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अभी के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ हमारी इस वीडियो को लाइक करना है, इसकी जो हमने प्लेलिस्ट बनाई है उसको सेव करना है, एंड स्टिल कोई डाउट हो इस सब्जेक्ट को लेकर के तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, हम आपके कमेंट का रिप्लाई करेंगे। एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना, एंड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी इस सब्जेक्ट से एंड अदर जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, जैसे डीबीएमएस है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, डा है, डिजाइन एनालिसिस ऑफ एल्गोरिथम, उनके वन शॉट्स ऑलरेडी हमारे चैनल पे आ रहे हैं एंड इवन डिटेल में भी हम कोशिश कर रहे हैं, वो भी आ रहे हैं, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दिस एआई के सब्जेक्ट्स हैं, एआई के सब्जेक्ट्स के भी oneshot आ रहे हैं एंड जितने भी पूरा रहेगा आपको सब कुछ मिलेगा विदाउट एनी कॉस्ट। लेक्चर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, कहीं भी कोई पे करने की जरूरत नहीं है, कोई कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं है, ठीक है, कहीं पैसा भरने की जरूरत नहीं है। एंड नोट्स में आपको प्रेफर करूंगा, एडवाइस दूंगा अभी से खुद से बनाओ, अभी टाइम है। अगर स्टिल आप नोट्स खुद से नहीं बनाते तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिनिमल कॉस्ट पर नोट्स भी अवेलेबल हो रहे होंगे, ठीक है। बाकी इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो से लेक्चर नंबर वन स्टार्ट करेंगे हम, उसमें हम बेसिक अभी शुरू करेंगे वेब टेक्नोलॉजीज क्या होता है, और ज्यादा लेक्चर्स नहीं आएंगे, एक यूनिट में एट लेक्चर्स आएंगे, उसमें हम कंप्लीट कर देंगे। क्यों एट आएंगे? इवन यूनिवर्सिटी भी बोल रही है कि प्रपोज लेक्चर आपके एट ही होने चाहिए। कॉलेजेस में देखो कितना कितना टाइम लगा देते syllabus होने में, और इवन फोर्टी लेक्चर में आपका पूरा ये कंप्लीट हो जाएगा। और जिसको लेक्चर नहीं देखने लास्ट में उसके लिए oneshots आएंगे, ठीक है। बाकी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू।